Hello and welcome to our YouTube channel. आज के लेक्चर में हम देखने जा रहे हैं इंटरनेट के बारे में। अगर बात करें इंटरनेट की, तो इंटरनेट को समझने के लिए इसके पहले लेक्चर में हमने बताया था नेटवर्क क्या होता है। तो देखिए, नेटवर्क होता है दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर जब आपस में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं तो हमारा नेटवर्क बनता है। अब इसके बाद हम इंटरनेट की बात करें तो इंटरनेट की डेफिनेशन देखिए क्या होती है। Network of networks is known as internet. मतलब नेटवर्क का नेटवर्क ही क्या कहलाता है, इंटरनेट कहलाता है। इसको इस चीज़ से समझिए, जैसे आपके पास तीन नेटवर्क हैं, एक नेटवर्क जिसमें चार कंप्यूटर हैं, ठीक है, ये चार कंप्यूटर हैं और आपस में जुड़े हैं, ये बना रहा है हमारा नेटवर्क वन, एन डब्ल्यू मतलब नेटवर्क होता है। ये हमारा दूसरा नेटवर्क है जिसमें हमारे सिर्फ तीन कंप्यूटर हो सकते हैं। अब इन गिनतियों के ऊपर मत जाइएगा कि तीन कंप्यूटर का नेटवर्क है या तीस कंप्यूटर का है, आप कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करिएगा कि ये हमारा हो गया नेटवर्क टू, और इसके बाद एक कोई नेटवर्क हो सकता है जिसमें आपके पांच कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है, इसका नाम है हमारा नेटवर्क थ्री, ठीक है। तो ये तीन नेटवर्क आपके सामने दिए हुए हैं। अब ये तीनों नेटवर्क जब आपस में जुड़ेंगे तो उसको हम कहते हैं इंटरनेट, ठीक है। नेटवर्क वन को थ्री से जोड़ दिया, थ्री को टू से और वन को टू से, और ये आपस में जब जुड़ गए तो ये चीज़ क्या बना दिए, इंटरनेट, ठीक है। ये चीज़ समझ में आई। तो कोई पूछे इंटरनेट क्या होता है तो हम सिंपल सी चीज़ बताएंगे कि देखिए नेटवर्क को आपस में जोड़ने से इंटरनेट प्राप्त होता है। अब अगर आप इसको ओरिजिनल कॉन्सेप्ट में देखने की कोशिश करें कि इंटरनेट है क्या, देखिए यूट्यूब का एक नेटवर्क है, एक फेसबुक का नेटवर्क है, एक इंस्टाग्राम का नेटवर्क है, ऐसे कई सारे नेटवर्क आपकी दुनिया में हैं, ये आपस में जुड़ जाते हैं, इन्हीं को तो आप इंटरनेट कहते हैं, ठीक है। अगर इसके बाद मैं बात करूं एडवांटेजेस ऑफ इंटरनेट की, तो इंटरनेट के असीमित एडवांटेज हैं, मतलब आज की दुनिया में सब कुछ इंटरनेट से ही हो रहा है। तो कुछ बेसिक एडवांटेज की बात करूं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है डेटा शेयरिंग का, कि इंटरनेट की सहायता से आसानी से डेटा को शेयर किया जा सकता है। इसके बाद दूसरा एडवांटेज होता है फाइल शेयरिंग का या रिसोर्स शेयरिंग का, संसाधनों का शेयर भी इंटरनेट के माध्यम से आसानी से हो सकता है। तीसरा यूज़ जो होता है वो होता है इंटरटेनमेंट के सेक्टर में। चौथा यूज़ हो सकता है एजुकेशन के सेक्टर में। पांचवा यूज़ जो होता है वो होता है हॉस्पिटल के सेक्टर में। ऐसे तमाम एग्जाम्पल आपके सामने मिल जाएंगे। तो ये एक बेसिक सा लेक्चर था कि इंटरनेट क्या होता है, इसके क्या एडवांटेजेस हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.